Hello student, this is Amit, welcome back to Merasyllabus. तो हमारा जो चैप्टर थर्ड का फर्स्ट एक्सरसाइज चल रही है और उसके हमने थ्री क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए अपने लास्ट लेक्चर में। तो आज की वीडियो में हम अपना क्वेश्चन नंबर फोर्थ स्टार्ट करने वाले हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन क्या कहता है, examine the table, each figure is divided into triangles and the sum of the angles is deduced from that. ठीक है, what can you say about the angle sum of a convex polygon with the number of sides 7, 8, 10 and n? चलिए इसका सॉल्यूशन देखते हैं क्या कहता है। तो सबसे पहले आप लोगों को एक चीज़ देखनी है कि इसने बोल-, बोला कि ये फिगर दे रखा है, राइट। एक फिगर ये दे दिया, एक ये दे दिया, एक ये दे दिया, और इन, इनके फिगर्स के जो इंटीरियर एंगल के सम है वो लिखे हैं। जैसे ट्राइंगल का आप लोगों को पता है कि जो इंटीरियर एंगल होता है उसका सम कितना होता है, 180 होता है। अब इसने नंबर ऑफ साइड दी 4, 1 2 3 एंड 4, 4 साइड दे दी, और इसके एंगल सम कितना है, 180 मल्टीप्लाई 2। वो 2 क्यों आता है, देखो ये क्वाड्रिलेटर का इस पॉइंट को इसने इससे मिला दिया, तो ये कितनी ट्रायंगल बन गई इसमें, एक और दो, तो 2 से किससे मल्टीप्लाई कर दिया, 180 से। अब इसने दी पेंटागन, पेंटागन में देखो वह ये एंगल यहाँ डाल दिया, एक एंगल यहाँ डाल दिया, तो कितनी ट्रायंगल बन गई, एक ये बन गई, एक ये बन गई, एक ये बन गई, कितनी ट्रायंगल बनी, 3 ट्रायंगल। तो इसको 180 से किससे मल्टीप्लाई करा, 3 से। ऐसे ही जब इसने ये दिया 1 2 3 4 5 6 हेक्सागन, तो हेक्सागन में देखो एक एंगल यहाँ डाल दिया, एक यहाँ डाल दिया, एक ये डायगोनल यहाँ डाल दिया, कितनी साइड, अ, ट्रायंगल बनी, 1 2 3 एंड 4। तो एक ट्रायंगल का होता है 180, तो 4 ट्रायंगल का हो गया 4 इंटू वन एट्टी डिग्री। ठीक है, अब देखो उसने पूछा कि अगर किसी में 7 साइड है, तो यहाँ से आप लोगों को क्या समझ में आया कि अगर 3 साइड है तो उसमें से 2 माइनस करा, 1 से 180 मल्टीप्लाई करा, 1 आया। 4 साइड थी तो 2 सब्ट्रैक्ट कर दिया तो 2 बचा, 2 से 180 को कर दिया। 5 साइड थी तो 5 में से 2 सब्ट्रैक्ट करा, 3 बचा, 3 को 180 से करा। 6 साइड थी तो 6 में से 2 सब्ट्रैक्ट करा, 4 बचा, 4 से 180। अब देखो तो ये एक जनरल फॉर्मूला हो गया। मान लो अगर हमारे पास नंबर ऑफ साइड दे दी उसने 7, तो हमें कितना माइनस करना है, 2। तो 2 माइनस करेंगे, 7 माइनस 2 मल्टीप्लाई 180 डिग्री, तो कितना आया 5 इंटू वन एट्टी डिग्री, ये कितना हो गया 900। ठीक है, ऐसे ही ए, अगर मान लो जो बी ऑप्शन है उसमें कितनी साइड्स है, 8 साइड है। ठीक है, तो इसको सोल्व कैसे करेंगे, 8 माइनस 2, 2 सब्ट्रैक्ट करना है, फिर किसे मल्टीप्लाई करना है, 180 डिग्री से, तो ये 6 मल्टीप्लाई, ठीक है, तो ये क्या हो गया, इतना आ जाएगा। ऐसे ही सी ऑप्शन है, सी में क्या दे रखा है, साइड दे रखी है 10, तो 10 में से 2 माइनस कर देंगे और 180 डिग्री, तो ये 8 मल्टीप्लाई 180 डिग्री, ये कितना आ जाएगा, 8 0 0, 8 8 जा 64 और 8 1 जा 1 एंड 14, ये आ गया। ठीक है, तो उसने बोला कि एक जनरल फॉर्मूला बन गया कि हमारे पास कितनी भी साइड हो, ठीक है, उसमें से हमें सिंपली क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है टू और उसको फिर 180 से मल्टीप्लाई करना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो ये जनरल फॉर्मूला क्या बन गया, एन मान लो नंबर ऑफ साइड है, उसमें से हमें कितना सब्ट्रैक्ट करना है, टू करना है, और फिर जो भी आए उसको कितने से मल्टीप्लाई करना है, 180 से। और यही हमारा डी ऑप्शन है। उसने बोला कि मेरे पास एन साइड है, ठीक है भाई एन साइड है तो मैंने उसको टू माइनस करना है और फिर उसको 180 से मल्टीप्लाई करना है, जो भी आएगा वो आंसर आ जाएगा एंगल सम इंटीरियर का। ठीक है, तो आपके पास कोई भी शेप दे रखी हो आप उसका आंसर बता सकते हैं कि इसके एंगल का सम कितना होगा। कैसे, एक फॉर्मूला है, जितनी उसकी साइड है उसमें से टू सब्ट्रैक्ट करना है और फिर 180 मल्टीप्लाई कर देना। ठीक है, तो ऐसे करके आपका आंसर आ जाएगा। अब हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, what is a regular polygon, state the name of regular polygon of sides there is three four and six. तो इसमें हम, हम देखते हैं, सबसे पहले बात आती है बच्चों पॉलीगन क्या होती है, रेगुलर पॉलीगन। इसने पूछा कि रेगुलर पॉलीगन क्या होती है, तो मैंने आप लोगों को इंट्रोडक्शन में बताया था कि अगर कोई भी एक पॉलीगन है, अगर उसकी साइड्स भी क्या होती हैं, इक्वल होती हैं, और उसके जो एंगल होते हैं वो भी इक्वल होते हैं, that means equilateral and equiangular. ठीक है, तो ये होता है रेगुलर पॉलीगन का। अब उसने पूछा कि मान लो एक रेगुलर पॉलीगन है, उसकी नंबर ऑफ साइड कितनी है, नंबर ऑफ साइड कितनी दे दी उसने, थ्री दे दी। तो उसको हम क्या कहेंगे, मान लो एक ये है, ये साइड हो गई और ये साइड हो गई, ये पॉइंट हो गया ए, ये पॉइंट हो गया बी, ये पॉइंट हो गया सी। तो ये क्या बन गई हमारी इक्विलेटरल ट्रायंगल। ठीक है, ऐसे ही हम बी क्वेश्चन देखेंगे। बी उसने दे रखे कि नंबर ऑफ साइड कितनी दे दी बच्चों, फोर दे दी, फोर दे दी। मान अब हमें पता है अगर रेगुलर है तो उसकी जो साइड्स की वो होगी वो भी इक्वल होगी और जो एंगल बनेंगे उसमें वो भी उतने बनेंगे। तो ये हमारा पॉइंट हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी, ये हो गया डी। तो इसकी ये जो लेंथ है इनकी साइड्स की वो भी इक्वल है और जो एंगल है वो भी इक्वल है इंटीरियर। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा स्क्वायर। ठीक है, थर्ड, थर्ड उसने दे दिया नंबर ऑफ साइड के दे दी बच्चों सिक्स दे दी। तो सिक्स में बना देंगे हम, ठीक है, ये ए हो गया, ये बी हो गया, सी हो गया, डी ई एंड एफ। तो ये क्या बन गया हमारा रेगुलर हेक्सागन। तो ये क्वेश्चन नंबर फिफ्थ था। आप लोगों को ध्यान रखना है एक रेगुलर पॉलीगन क्या होती है कि उसमें जितनी भी साइड्स होंगी वो सारी इक्वल होंगी और उसमें जितने भी एंगल्स बन रहे होंगे वो भी सारे इक्वल बन रहे होंगे। तो अगर वो थ्री साइड का है तो वो एक इक्विलेटरल ट्रायंगल हो जाता है, अगर वो फोर साइड की है रेगुलर पॉलीगन तो वो स्क्वायर बनेगा, अगर वो सिक्स साइड की है तो वो क्या बनेगी, एक हेक्सागन बनेगी। आगे ये क्वेश्चन था हमारा फिफ्थ, और आज की वीडियो में हम बच्चों इतना ही रखते हैं, जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें आगे सॉल्व करेंगे।